नमस्कार, capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं बबीता। Uttar Pradesh विधानसभा चुनाव से पहले Bahujan Samaj Party के विधायक दल के नेता और विधायक पद से इस्तीफा देकर ही सियासी हलचल पैदा करने वाले शाह आलम उर्फ Guddu Jamali का दाव उल्टा पड़ गया है, क्योंकि अब जमाली के इस्तीफे के बाद BSP चीफ ने बड़ा राज खोला है, जिससे UP के सत्ता के गलियारों में सनसनी फैल गई है। असल में BSP चीफ मायावती पर तटस्थ रवैया अपनाने का आरोप लगाने के बाद पार्टी छोड़ने वाले आजमगढ़ के मुबारकपुर के विधायक शाह आलम को बेनकाब करते हुए पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा कि वो उन पर अपने खिलाफ दर्ज रेप के मामले में मुकदमा वापस लेने के लिए दबाव बना रहे थे। इसके लिए उन्होंने CM Yogi आदित्यनाथ से इस मामले में दखल देकर मामले को रफा दफा करने का भी दबाव बनाया था। राज्य में विधानसभा चुनाव होने हैं और इससे पहले सभी सियासी दलों के नेता दल बदल रहे हैं। हालांकि राज्य में दल बदलने वाले ज्यादातर नेता BSP और कांग्रेस के ही हैं। शाह आलम ने गुरुवार को BSP का दामन छोड़ दिया और पार्टी प्रमुख को पत्र लिखकर उन्होंने विधायक दल के नेता और विधायक पद से इस्तीफा दे दिया था। अपने इस्तीफे में शाह आलम जमाली ने लिखा था कि मैंने महसूस किया है कि आप मेरी पार्टी के प्रति पूरी निष्ठा और ईमानदारी के बावजूद संतुष्ट नहीं हैं और अब मैं आप पर या पार्टी पर बोझ नहीं बनना चाहता, इसलिए इस्तीफा दे रहा हूं। वहीं जमाली का पत्र इंटरनेट मीडिया पर वायरल होने पर हलचल मच गई है और इसे BSP के लिए बड़ा झटका भी माना गया था। हालांकि ये भी चर्चा थी कि वो SP का दामन थाम सकते हैं, लेकिन जमाली के इस्तीफे के बाद BSP प्रमुख मायावती ने मोर्चा संभाला और इस पर बयान जारी करते हुए कहा कि उनकी कंपनी में काम करने वाली एक युवती ने उनके चरित्र पर गंभीर आरोप लगाते हुए केस दर्ज कराया था। इस मामले में जांच चल रही है, लेकिन जमाली दबाव बना रहे थे कि मुख्यमंत्री से बात कर वो इस मामले को खत्म करा देंगे। मायावती के मुताबिक उन्होंने सुझाव दिया था कि एक युवती का मामला है और बेहतर होगा कि जांच में न्याय न मिले तो फिर कोर्ट जाएं। इस पर जमाली ने धमकी दी थी कि अगर उन्हें पार्टी की तरफ से मदद नहीं मिलती है तो वो पार्टी और सभी पदों से इस्तीफा दे देंगे। जानकारी के मुताबिक आजमगढ़ के मुबारकपुर विधानसभा क्षेत्र के विधायक शाह आलम उर्फ Guddu Jamali के खिलाफ पिछले साल गोमती नदी थाने में छेड़छाड़ और धमकी देने की रिपोर्ट दर्ज कराई गई थी। Shah Alam Purvanchal projects private limited company के सीएमडी भी हैं। विधायक के साथ पीड़िता ने कंपनी के एजीएम अक्षत कपूर और एचआर मैनेजर सुमिता पर भी आरोप लगाए थे। युवती का आरोप है कि शाह आलम ने उसे चालीस हजार रुपए वेतन पर कंपनी में नौकरी देने का आश्वासन दिया था। नौकरी ज्वाइन करने के बाद छेड़छाड़ शुरू कर दी गई। आरोपी विधायक लड़की को वीडियो कॉल भी करता था। लड़की ने शाह आलम पर कम कीमत पर कीमती फ्लैटों का पंजीकरण कराने का भी आरोप लगाया है और इसके बाद पीड़िता ने गोमती नगर थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई थी। कैपिटल टीवी में फिलहाल के लिए बस इतना ही। Uttar Pradesh की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।